ये भगवान, अभी तक नहीं आया विक्रम, पता नहीं कहां लेके गया होगा मेरे बेटे को, अजी जाके देखो ना, जाओ ना आ जाएगा, आ जाएगा, आ रहा है देखो शबश, जा लेदे, विक्रम मोटर सेकल चला रहा है, हां, हां विक्रम चला रहा है, जूटरल कर मार वेट, शबश, दयानन, तुम्हारा लड़का बहुत होचार है, आओ दयानन, तुम भी सिख लो, आएए न डाड़ी, अबब ब आये न अबबब। आए न अबबब अब तुम डैडि से अबबब हो गये है भर्वान मेरा बेटा तो गया चल उतर छुट छुट आए गया बेकारों का सरदार ए दयानन धेख एक दिन में सिख गया अरे बेटा किसका है अरे बेटा तो तुमाना आ है लेकर शागिर्ट किसका है नो काकौ आता हूं,अमा एक पहली कॉफी पिलाओ होकום तो ऐसे चलाता है जैसे मैं नवकरानी मैंने बना थी mé van dunot coffee हो इतना बड़ा गोड़ा हो गया, अकल वकल है के नहीं, भरतण को मुझ लगा के काफी पीता है, ऊपर से पियो भरतण तो जूटा मत करो। काफी तो ऐसे पिता है जैसे पूरा बरतण खा जाएगा. नहीं खाऊंगा यह इसे पिऊंगा. बना दोना. मेरा बरतन जुटाने होना चीए, बस चाय पीते पीते जिन्दगी गुजरी अब अम्मा की काफी का चस्का लग गया लगता है आठ दस कपी है बगर दिन नहीं गुजरेगा ऐसा मत करना बाबा, एक तो नोकरी से निकला गया हूँ अब घर से भी निकला जाओंगा तो तू, अम्मा काफी ला रही है, प्यार से कितनी अच्छी खुश भुआ रही है मुलो शुक्रिया मुस्तफा, काफी शुक्रिया मुस्तफा, मुस्तफा, गरम है हाँ, अम्मा का हाथ लगाए तो गरमी ही होगी मुस्तफवा वो स्पेक्षेल है क्यों शक्कर की जगाना मगडाला है विक्राम बोलाना ये लो उस्ताद अम्मा को ये पसंद नहीं कि उनके बर्तन को मैं मूँ लोगा हूँ और बच्पन से मुझे किसी ने ये नहीं सिखाया कि छूत अचूत क्या होती है फुटपात थी, बेरहम भूख थी, बेरहम जिन्दगी थी चलो, अम्मा भी खुश, हम भी खुश विक्राम, इससे क्या बोलते हैं? स्ट्राउ उस्ताद स्ट्राउ, कितनी छोटी चीज है लेकिन कमाल की है छूत अचूत का जगडाई खतम कर दिया आदमी अगर फसाद ना करना चाहे तो कोई वजह ही ने फसाद होने की विक्रम, इदरो नयानन, यह तुम्हारा विक्रम हमेशा विक्रम ही रहेगा क्यों कोई इसे अक्रम बनाए और एक आला धगा मैने इसे बड़े यकीन के साथ बांदा है ताकि इसके अधूरे से अपने पूरे हो जाएं और इसको किसी के नजर न लगे इसके अधूरे हो जाएं माफ करना हम अंदर आ सकते हैं मगर आप लोग है कौन? ओ बाइलेक्शन हो रहा है ना हम लोग वोटर लिस्ट चेकर ने आएं गॉर्मिट के आदम है हम लोग अच्छा अच्छा आईए मिस्टर दिक्षित का नाम तो आपने बाहर नेम प्लेट पर पढ़ लिया होगा मैं उनके पत्नी हू भाग्य लक्षमी यह हमारी बेटी है विद्या और एक बेटा है विक्रम और कोई नहीं है घर में बाप बेटे बाजार गये आप लोग कुछ चाइवाै लेvania लिने ही तो आये है बचे लोग अस्सलाम ऑलेकुम मुस्तफा क्यों बहुत जलुदी में होगा है लोग गिवक एमन विदू हमा नाम भूल ग effectivement मैं इसी कुन हमें का हूँ इसी फैमिली का हूँ, मुस्तफ़ा जा मुन्य, जा मा, इसे अंदर ले जाए इन्हें मैं सही नाम पता बताता हूँ हौँ, हौँ, शौर हौँ, हौँ, हौँ! हौँ, शौर मताता हूँ, तुझा यह, हौँ, शौर शौर वसे खड़ा है खड़ा है। झाल झाल कौन थे वो लोग, मेरी बच्ची को क्यो लेके जा रहे थे ये सब तुम्हारी वज़े से हो रहा है जब सब तुम इस गर में आयो हमारा जीना दूबर हो गया है ठीक है तुम्हें चलता हूँ जाओ, चले जाओ, मगर इतना बता के जाओ के कौन थे वो लोग तुम्हें अपने पवित खुरान की कसम कसम ही दिये तु सुन लो, वो विपीन के लोग थे क्या भीगाड़ा है मेरी बेटी ने उसका मुन्नी अंदर जाओ जा विपीन मुन्नी के साथ रिष्टा कायम करना चाहता थे क्या? शादी का नहीं, एक रात का जिसम का सौधा माफकर अम्मा ये बात मुझे साफ साफ कहनी पड़ी अम्मा वो भेडिया मुन्नी की इज़त के साथ खिलवाड करना चाहता था इसलिए तुम्हारे न चाहने पर भी मैं इस घर में पड़ा रहा ताके इस घर के आपर उबर करार रहे तुम्हारी और विपिन की बाते में ने साफ साफ सुन ली थी मुस्तफा तो फिर मुझ से क्यों चुपाई? हमने भी एक बात चुपाई थी ममा इन्होने आकर हॉस्पिटल का बिल भी दिया था और डाड़ी की जमानत भी करवाई थी मुझे पताया क्यों नहीं किये खुट विद्या विद्या चल दे दावाय लेकर आ कोई जरूरत नहीं मामुली खावाया अम्मा मुझे माफ कर दू मस्तफा मैने तुम्हे गलत समझा तुम अपना खून बहाकर मेरे घर की इजद बचाते रहे और मैं नफरत करती नहीं तुमसे अम्मा तेरी नफरत में भी प्यार था जिसकी मुझे तलाश थी इन जखमों से तो बहुत पुराना रिष्टा लेकिन इस परिबाद से मिला हुआ तुम क्यों रो रही है हाँ चल पिटा पिटाद इस कर में कोई रोएगा नहीं ले तेरा भी नमक खाया तू जहां चाहती है वही तेरी शादी होगी यह बच्चे एक दुसरे से बहुत प्यार करते हैं इस मेने की बिस्तारिक बहुत मुबारक है उस दिन शादी हो जाए तो देखो मैं अरू का बाप हूँ इसकी शादी कब कैसे और कहा करनी है इसके लिए मुझे किसी की सला की जरुरत नहीं है बिल्कुल बिल्कुल आप लड़के के बाप है तो मैं लड़के का भाई हूँ यह भूली है मर्द मुस्तफा और भाई क्यों आपका इतराज है मुस्तफा भाई मैं शादी करने के लिए तया अगर हम यह एलेक्शन हार गए तो हमारी सरकार गिर जाएगी पार्टी का नामनुशान खत्म हो जाएगा अपोजेशन वाले तरह तरह के हत्कंडे इस्तिमाल कर रहे हैं लाख रुपए खरच कर रहे हैं आप भी रुपए की फिक्र मत कीजिए ब्लैंक चेक देने के लिए तयार हूँ मैं इंट का जवाब पत्तर से दीजिए लेकिन किसी भी कीमत पर खुदा के लिए इस एलेक्शन को जीत किए आप फिकर मत केजिए एक आदमी है जो यह ओपोजिशन की इंट से इंट बजा सकता है बुलेट का जवाब वह बारूथ से दे सकता है वह है मुस्तफा कहलेखले आप भी खेलूँगा यह हमारे यहले नहीं नहीं इय। मैं कुण लूँ मैं राकता हूं भैट तो खेल तो खेल अब एन यह तो अब भी लोंगा असलाम अलेकुम मालूम था अब जरूर आएंगे थोड़ी देर हो गए आईए अम्मा यह अब्बा जिन्होंने मुझे पाल पोस्कर बढ़ा किया अब्बा यह है मेरा नया परिवार नमस्ति कुछ अकेले में बात करने हैं आपके लिए काफी लाती हूंसके ऐसकी जरूरतरर अम्मा अब्बा मुझे है अकेले में कुछ बात करना चाहते हैं कहिए अब्बा मुस्तफा मुझे तुमारी मदद की जरूरत है मुझे किसी भी हालत में उन लोगों को ये बाही लेक्शन जिताना है इतना तो मैं समझता हूं अब्बा तो फिर ये क्यों नहीं समझता कि तेरे अब्बा को तेरी जरूरत है मुस्तफा में तेरे सिवा किसी और पर परुसा नहीं कर सकता इस दंगे पसाद में मेरी जान भी जा सकती है इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा मुस्तफा अपने अब्बास से सौधे बाजी करेगा अब्बास से नहीं लेकिन आपके ऊपर जो बैठे हैं उनको तो कीमत चुकानी पड़ेगी आपने ही कहा था इस धंगे में जजबात की कोई कीमत नहीं तू नहीं मांगता तू भी मिल जाता बोल क्या चाहिए दिक्षित की नौकरी बच्चे के लिए एडमिशन बच्चे की शादी के लिए पैसे इस परिवार की हिफाज़त बस और कुछ नहीं बड़ा जजबा दी हो गए मुस्तफा जब से देख रहा हूँ परिवार की बात कर रहा है मिल जाएगा लेकिन काम पूरा होने के बाद अबबा का हर लबस अराँखो पर काम हो गया समझो चाहे मुस्तफा की जान को नहीं ली जाएं अरे मरे तिरे दुश्मन सरकार अबबा को पैसे दे रही है अपोजिशन हमें पैसे खिला रही है अपनी तो पांचों उंग्लियागी में है और सर जलती हुई कड़ाई में होगा क्योंकि अबबा का कमांडर गुलाम मुस्तफा है अपोजिशन की हारिया जीत से मुझे कोई वास्ता नहीं मुझे मेरे बेटे के खुन का बदला लेना है इस इलेक्शन के धानली में मुस्तफा को खतम करना है मेरा एक ही मकसद है मेरे बेटे के माथे पर मुन्नी, यह तुम्हारी चुड़ी, जाम मानेगर भी रखी थी और यह कुछ यादे हैं, अपनी शादी में जरूर पहन लेना जिस शादी के लिए आप अपनी जान जोखिम में डाल रहे हो, मुझे ऐसी शादी नहीं कनी भीया मुझे भी ऐसी इंजिनिरिंग की सीट नहीं चाहिए उस्ताद मुस्तफा, तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं, तुम कहीं नहीं जाओंगे मुस्तफा, जिस बुराई के रास्ते को तुम छोड़ चुके हो, तो बारह हम तुम्हे वहा जाने नहीं देंगे तेरा शुकर है खुदा, मैं तो लावारिस था, लेकिन मेरे मनने के बाद मेरी लाश लावारिस नहीं होगी, कोई तो है मेरे जनाजे को कंदा देने वाला जी, ऐसी अशुब बाते नहीं करते बिठा अम्मा अल्ला ने मुझे मेरे लिए आसु बहाने वाला घर दिया है, हर पल मैं इसे खुछ देखना चाहता हूँ मुझे तो जाना ही होगा, जाने से पहले तेरे हाथ की एक कॉफी मिल सकती है अपलाई दयानन ये वादा है, तुम्हारी नोकरी तुम्हें वापस मिल जाएगी बिक्रम, तुम्हारी आडमिशन पक्की समझो दिल लगा के पढ़ाई करना मुन्नी के शादी में कोई कम ही नहीं होगी बोलो मालकेन, मालकेन मुस्तफा मुस्तफा हम शुक्रिया मुस्तफा बिक्रिया एखुँछुछुछुँ खुदाप पिस! अब मुझे क्या करना है मुस्तफा भाई। कभी तो अपने दिमाग से काम कर सुदामा। हमेशा मुझे क्या करना है मुस्तफा भाई। इस गर को तुम्हारी जरूरत है। इस गर की हिफाज़त और शादी का इंतजाम तुम्हारी जिम्मेदार है। मुस्तफा वाई, मुझे आंधी आने की आर्ट सुनाई दे रही है आंधी नहीं आएगी सुदामा हाँ, थोड़ी हवाँ जरूर तेज होगी, कुछ धूल उड़ेगी, कुछ सुखे पत्ते गिरेंगे बिखरेंगे इधर उदर पर जो पेड मजबूत है उसे जर से उकार फेंकनी की ताकत उस हवा के चुके में नहीं होगी, फिर मत करो सलाम अलेकुम मुस्तफा वाई, मुस्तफा वाई ओपोजिशन वाई लोगो ड्रा धम का रहा है कि रामपरसाद चोदरी को भोड़ दो वापस चाओ दुबारा उससी पबलिक को धमका उकसाओ, बोलो रामपरसाद चोदरी कोई वोड़ दोने तो कार्ट डालेंगे पर मुस्तफा भाई अपला का नेगेट तो डाक्टर सुरेश से दिखा रही है जो बोला है वो करना चलो हाई लोग चलो मझा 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 झाल झाल